है लो कि लो मुस्कार आज के ज। कि रोड करके पार्ट के इंट्रोडक्शन अपमें, आप सभी का स्वाबुखकD नब करती हूँ आज पाफ वारज पुर्त करती हूँ आज आज का हमारा जो टॉपिक है जो इंट्रोडक्शन आप लोगों को लास पुर सेशन में करवाया था तो तोड़ी बहुत जो इंफॉर्मेशन बची थी वो मैं यहां पर एक्स्प्लेन करने जा रही हूँ आज मैं आपको पूरा लेमोस्टोशन करके दिखा रही हूँ कैसे इसको यूज दोना है इसे मैं आपको बताया था कि यहां पर एक क्लिप किस मजब से आप यहां पर इसको एड्रेस कर सकते हो यह ग्लास आप कभी भी बैक साइड मत लेकी जाहिए और तूकि यह थोड़ा इसको थोड़ा हांफुल है अगर आप बैक सेड प्रेशर से लेके जाते हो तो इसको स्टा इसमें आप देख सकते मैं आभी इसको रखनी सिर्फ दस मिंट होगे और बहुत जादा गरम कंटेनर होगे कि मैं इसको हाथ नहीं हाथ से नहीं पखड़ता होगी आप जो खाना जिसे पताने के लिए बहुत टाइम लगता है वो खाना आप यह कंटेनर में यह साइड में पीछे साइड और सामने जो है जिसको आपको टाइम कर लगता है एक जिसको पूसी कि यह पूंति करनाना है इसको तुरंट बन जाती है तो आप यह साइड में उसको रख सकते हैं साथी साथ आपको रात का बच्चा वो खाना घरम करना है तो भी आपको आपको खाना है तभी इसमें से कंटेनर लेखे चाओ और आप गरम-गरम खा सकते हैं और आपको एक बात फिर से बताऊंगी कि ये कंटेनर जो है ये हीट आप्जॉप्शन बहुत जादा करते हैं अभी देखो जस्माने 10 मिनित के टाइम में ये पूरे कंटेनर बहुत जादा जरम होगे यहां से जो हीट होती है यहां पर अंदर के जो कंटेनर को बहुत जादा गरम हो जाते हैं तो दोस्तों आपको जब भी आप सोलर को करते हो तो आपको एक ही प्रिकोर्शन लेनी है कि आप इसे बहुत अच्छी तरीके से हैंडल करेंगे क्योंकि बहुत डेलिकेट पार्थ है प्लास अगर अगर खराफ हो गया या तूट जा तो इसे आपको रिक्लेस करना पड़ेगा इसका मैंटेनर साथ सब कूपने करते हैं और सब्सक्राइब करते हैं तो इसे प्रकार के आपको यह सोलर कोकर का यूज करना है आपके पास पूरे 300 डे सब्सक्राइब रहते हैं तो आपका खाना इस पर अच्छी तरह के इसे पख जाएगा सिफ आपको और आपका फाइनेंशल बेनिफिट आपको यह होगा कि जो एलपीजी गैस आपको लग रहा था महने में एक पार वो दो तीन महने आराम से चला ज अगर मेरा यह वीडियो आपको पसंद आया है तो आप लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले और नीचे यह गए बेल आइकर पे क्लिक करना ना भूले थैंक्यू बरी मच